हम इस वक्त kaiserganj में हैं और kaiserganj से सांसद हैं बृजभूषण शरण सिंह और उनके खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं Nabi Ahmed Qureshi, निर्दलीय प्रत्याशी हैं। इनकी खासियत यह है कि ये 20 बार चुनाव लड़े हैं और बीसों बार हार गए हैं, लेकिन इस बार फिर से चुनाव लड़ रहे हैं बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ। बृजभूषण शरण सिंह kaiserganj में एक बड़ा नाम है, देश भर में भी एक बड़ा नाम है, लेकिन इस बार बृजभूषण शरण सिंह के लड़के Karan Bhushan Singh यहाँ चुनाव लड़ रहे हैं। इनसे हम बातचीत करेंगे, लेकिन एक मैनिफेस्टो टाइप का इन्होंने कागज़ के एक 4x paper, 4x4 जो पेपर होता है उस पर फोटोकॉपी वाला, उस पर इन्होंने बना रखा है। इस पर इन्होंने 15-16 बातें लिखी हैं, जिसमें शिक्षा माफिया की दबंगई नहीं चलेगी, जंतर मंतर पे जो पहलवानों के साथ हुआ है, लखीमपुर खीरी में जो किसानों के साथ हुआ है, पुलवामा में जो देश के सैनिकों के साथ हुआ है, मणिपुर में जो लड़कियों के साथ हुआ है, नए संसद भवन के राष्ट्रपति क्यों नहीं बुलाया गया, विधानसभा में गल्ला मंडी, हेलीकॉप्टर, खुले मंच से हरियाणा बेटियां, प्रधानमंत्री और तमाम लोगों का देश भर के तमाम मुद्दे इस छोटे से कागज़ पर इन्होंने गिनवा दिए हैं, प्रिंट कराया है और ये अपने कुछ समर्थकों के साथ कचहरी में टहल कर बात कर रहे हैं। अब इनसे हम बात करते हैं कि 20 बार चुनाव लड़ने के बाद देश के इतने बड़े बड़े मुद्दों के साथ ये कैसे चुनाव लड़ रहे हैं, किस बल पे चुनाव लड़ रहे हैं। पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है, आपके जज्बे को सलाम है।
Nabi Ahmed Qureshi, 57 Lok Sabha Kaiserganj, निर्दल कैंडिडेट 2024।
हाँ।
बराबर जनता के बीच में रहते हैं, जनता के साथ दुख सुख में साथ देते हैं और बराबर जनता विश्वास कराता है कि हम Nabi Ahmed Qureshi को वोट देंगे, मोहब्बत से अब विकास करके दिखाएंगे। जनता के साथ कोई सौतेला व्यवहार न हो।
नहीं, लोकसभा चुनाव छोटा चुनाव तो होता नहीं है, बहुत बड़ा चुनाव होता है।
ना कई चुनाव लड़ चुके हैं, कोनो नया चुनाव है नहीं।
बहुत कौन कौन से चुनाव आप लड़ चुके हैं?
3 चक्कर मतलब लोकसभा लड़े हैं, 3 चक्कर विधानसभा, 2 नहीं, 3 चक्कर टोटल।
ये चौथा लोकसभा होगा टोटल 3।
हाँ, और 3 चक्कर विधानसभा और 2 चक्कर MLC और जिला पंचायत चेयरमैनी प्रधानी, कई चुनाव लड़ चुके हैं।
हाँ हाँ, कुल मिला जुला के 20 चुनाव लड़।
हाँ, 20 चुनाव लड़े हैं और जनता से अपील है कि आप लोग मोहब्बत से वोट दो, विकास करके दिखाएंगे।
तो जनता अपील किसी बार नहीं सुनती, हर बार हार जाते हैं।
ना ना, जनता देत है, ये हेलीकॉप्टर से बृजभूषण सड़क से आवत है, गल्ला मंडी में 2022 में धांधली कराई के बराबर धांधली करावत कराई के चले जाते।
हाँ,
हाँ, गल्ला मंडी में 2022 में विधानसभा के इलेक्शन बाबा हमको हमारा बेईमानी करण कई विधानसभा में और विधानसभा में धांधली कराई के चले जाते।
हेलीकॉप्टर से आते हैं। हाँ।
बराबर ही हमारे पीछे लागे शिक्षा माफिया, इनके 52 स्कूल है और इनके स्कूल पर ऑनलाइन कार्रवाई की है।
हाँ, चलिए ठीक है। ये स्कूल, उनके 52 स्कूल हैं, ये तो आप बता रहे हैं।
हाँ हाँ, जनता के
आपके पास क्या है? लोकसभा इतना चुनाव लड़ते हैं, कैसे इतना पैसा कहाँ से आता है?
हमारे पास 2-3 लाख रुपया नगद है और जनता पर समर्थन है, जनता मोहब्बत है, पैसा कौड़ी गाड़ी घोड़ा जनता हमारा प्रचार करता है।
हाँ,
और आप लोग से अनुरोध है कि आप लोग मोहब्बत से वोट दो।
जनता प्रचार करती है।
जी जी।
वैसे करते क्या हैं आप? जैसे बृजभूषण सिंह 52 स्कूल चलाते हैं, आप क्या करते हैं?
अरे हम लड़का मजदूरी मेहनत करके कमाई था।
हाँ, क्या मजदूरी में करते हैं, क्या काम करते
और अब अरे हमारा काम बड़ा है, जैसे कुरैशी नाम है, बाहर का धंधा करते हैं इस वजह से।
हैं? हाँ, क्या क्या धंधा करते हैं?
अरे जैसे कुरैशी है, मजदूरी मेहनत करके अपन
अच्छा, मतलब वो स्लाटर हाउस टाइप।
नहीं, सिराटर हाउस नहीं है, जैसे बकरा वकरा बाहर भेजते हैं अल्लाह।
हाँ, अच्छा, हाँ, बकरा काटते हैं, बकरे का व्यापार है।
हाँ, व्यापार है। हाँ हाँ, बाहर कलकत्ता कलकत्ता भेजते हैं।
अच्छा अच्छा, तो इस बार आप बृजभूषण सिंह के खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं, क्या मुद्दे लेकर इस लोकसभा चुनाव में उतरे हैं?
जी जी जी। जैसे प्रधानमंत्री कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो बेटी न बची है न बेटी पढ़ाई न है।
नहीं, बेटी बची भी है और स्कूल भी जा रही है।
नहीं नहीं नहीं, कोई ना। इनके शिक्षा माफिया खुले मन से कहते हैं कि क्या हुआ कैसे हुआ।
शिक्षा माफिया कौन?
Brijbhushansharansingh उनका मजाक उड़ाते हैं अब बराबर खुले मन से।
हाँ,
तो हम जनता से अपील है कि इनके खिलाफ वोट दो।
बृजभूषण सिंह के खिलाफ।
जी जी।
तो आप किसके, आपकी सीधी टक्कर किससे? समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी के?
नहीं, बृजभूषण सिंह।
और बृजभूषण सिंह किसकी सीधे टक्कर है?
अब क्या, हाँ, Nabi Ahmed Qureshi से।
आपसे सीधे टक्कर है।
जी जी।
तो आपने जो लिखा है शिक्षा माफिया पे दबंगई न रहे है न रही है, जंतर मंतर पे पहलवान वाला हो गया।
न रहा है न रही।
अच्छा, ये पुलवामा का और लखीमपुर खीरी का मुद्दा भी क्यों उठाया?
जैसे पुलवामा में हमारे सैनिक भाजपा वाले कराइन, हमारे सैनिक ऊपर हमला, उसमें अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुआ। हम ये जानना चाहते हैं कि प्रधानमंत्री उस पर कार्रवाई करके अवगत करो, जनता के सामने नहीं करो।
और ये लखीमपुर खीरी का मुद्दा क्यों?
हाँ, इनके भाजपा के,
kaiserganj में है चूंकि, इसलिए पूछ रहा हूँ, बाकी मुद्दा तो हाँ।
हाँ भाजपा के लीडर किसानों पर गाड़ी चढ़वाइन, तो इनके पर कार्रवाई होना चाहिए।
कार्रवाई हो गई है वैसे जेल में।
अब नहीं नहीं, कार्रवाई वो तो कागज पर हो जाता है, कार्रवाई कह के जेल भेजा जाए।
अच्छा, मणिपुर की घटना में आप भी इन्वॉल्व किया है अपने कागज में।
जी जी, वहाँ चुनाव नहीं बाबा है, चुनाव रद्द कर देना।
अच्छा अच्छा, ये कागज कितने लोगों को बांट देते हैं, ये छपवाते कहाँ से?
हाँ, कोई कार्रवाई नहीं बाबा। अरे कम से कम चला गया वही 50 लाख, फेसबुक से लौंडे डाल देते हैं, इन पे प्रचार हो जाता।
हाँ, फेसबुक पे भी आप उपलब्ध हैं।
हाँ जी जी।
क्या नाम है फेसबुक पे आपका? यही Nabi Ahmed Qureshi.
हाँ, Qureshi जी।
तो ये चुनाव लड़ने का जुनून है आपके,
जी जी, कि जनता के साथ कोई सौतेला व्यवहार न हो।
तो अगर इस बार अभी अगर आप हार जाएंगे तो क्या करेंगे?
तो हम अपन फिर मजदूरी मेहनत करबे, जनता के बीच में रहिबे।
हाँ,
जनता के बीच में रही बा।
फिर जनता के बीच में रहेंगे। फिर अगली चुनाव की कौन सी तैयारी करेंगे?
अब विधानसभा लोकसभा जो आई वो सामने लड़ेंगे, वो लड़ेंगे।
मतलब जो चुनाव आता है आप वो लड़ लेते हैं। हाँ,
हाँ, धांधली ना करावें तो ये हार जाइए बृजभूषण शरण सिंह।
बृजभूषण सिंह धांधली कराते हैं हर बार।
जी जी, इनके पास पैसा है, शिक्षा माफिया है, तो पैसा के जोर में अधिकारी के ऊपर दबाव बनाते हैं और उसके बाद में धांधली कराते हैं और उसके बाद में न इनके दबंगई रहा न रही।
हाँ हाँ,
अब सिंह नसबंदी वाली लाठी जनता उठाई है, इनका जवाब दिया है।
ये नसबंदी वाली लाठी क्या है?
जनता उठाई है कि धांधली जहाँ कर रही है ऊपर ही जवाब जनता दिया है।
जनता आपके साथ है, जनता जवाब देगी।
हाँ जी जी।
तो हमारे साथ Nabi Ahmed Qureshi थे, 20 बार से चुनाव लड़े हैं, मैंने शुरुआत में ही बताया, हर बार हार गए हैं और ये भी कह रहे हैं कि अगर इस बार हार जाएंगे तो अगले विधानसभा के लिए लड़ेंगे। कुल मिला जुला के कह रहे हैं ये जनता के बीच में रहते हैं और चुनाव लड़ने का जुनून है और चाहते हैं कि ये तमाम चीज़ें जो हो रही हैं इनके मैनिफेस्टो में वो ना हो। मेरा नाम Mitra Prakash है और हम kaiserganj हैं और kaiserganj में इस बार चुनाव जो है वो मुकाबला कड़ा है। समाजवादी पार्टी से भगत राम मिश्रा यहाँ पर उम्मीदवार हैं और बीजेपी से बृजभूषण शरण सिंह के लड़के Karan Bhushan Singh हैं। फिलहाल जो होगा वो आगे मतपेटिकाओं में बंद हो जाएगा और 4 जून का उसका फैसला आ जाएगा। kaiserganj के बारे में आप क्या सोचते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।